तो यह तोस्तों Epson का L6190 Duplex Printer, यह एक Ink Tank Printer है और इसको हमने Epson के L655 के बाद लिया था, यह कुछ एक Snapshots है जब हम इसको Open कर रहे थे तब शेयर करने के लिए, तो इस Box के अंदर आपको Printer CD Manualism मिलेगा और यह instructions है कैसे आप Ink Tank के अंदर इसमें Ink भश सकते हैं, यह देखे जै ब्लैक इंक भर रहा हूँ, जो सबसे खास बात है, इस Printer की यह काफी चोटा और पोर्टेबल है आकार में, जो उसका Ink Tank है जो अभी आप देख रहे हैं, यह अंदर की दर बना हुआ है, बजाए L655 के, जिसमें पहले Ink Tank बाहर की दर बना हुआ था, यह एक Totally Spillproof Design है, जिसमे आपका जो Ink Tank है, वहाँ से जब आप इसमें इंक डालते हैं, बॉटल में से, तो इंक गिरने का खत्रा बहुत कम रहता है, यह मैं एक आपको हलका सा इसका दिखा रहा हूँ, यह आपका Serial Number यहाँ पे mentioned है, और इसमें, इसको बंद करने के बाद यह आपको पता भी नहीं च इसमें टीश्य पेपर से जो आते हैं, वाइट से उसमें साफ करने की जरूर सहमत उठाएं, यह जो आपकी पेपर ट्रे है, यहाँ पर आपको दिखा देता हूँ, इसके पीछे इस पेपर फ्रेल के पीछे आपको मिलता है यह स्टार्ट का बटन, होम बटन, कॉलिंग का और यह आपका टस्क्रीन है, कॉलिंग का बटन दसमें सी है कि जब आप अपने वाइफाइ डारेट को कॉल कर रहे हैं, यह है आपका आउटपूट ट्रे, जहां पे आपकी आउटपूट आएगी प्रिंटर के और यह जो सब से खास बात है, यह है इसका इन्पूट ट्रे यहां पे आप अपने पेज को डाल सकते हैं, और पेज निकल कर बाहरवाली ट्रे पे आजाएंगे, इस तरीके से यह आपका प्रिंटर बंद हो जाता है, अगर मैं इस प्रिंटर को चारो तरफ से देखना चाहूं, यह मैं थोड़़ से थोड़़ जरी के लिए मैंने पॉ और केबल और लैन केबल लगाने के लिए पोर्ट्स हैं, तो मेरे लिए काफी बड़ा अपग्रेड है, L655 से जो की एक मैनुवल डूप्लेक्स प्रिंटर था और यह आपका L6190 एक आपका आपका आटोमेटिक प्रिंटर है, यह मैं आपको दिखा रहा हूं कि कैसे इसमे इंक भरी जा रही है और यह अभी समें ब्लैक वरी जा रही है , आपको कु užच नहीं करना है, आपको इसमें प्रिंटर में इसकोपन करना है और बॉटल को आपको ढगा देना है , बजाए पहले जब पहले आप उसको खोलते बैसे और DROPK करते थाने प्रिंटर के इंक हैं अगर आप वो नहीं देखें हैं तो मैं आपसे गुजारिश करूँगा कि थोड़ा सा वेट करें या फिर आप किसी और भी प्रिंटर में जो L655 है आप वहां पर देख सकते कि किस तरीके से इंग डाल लिया थी थी मुझे थोड़ सा समय लगेगा क्योंकि मेरे बस जो पराणा प्रिंटर है मुझे बरस में आपको इंग डाल की तिखाना पड़ेगा अगर आप देखेंगे तो इंग काफी स्वीट से बर गई थी बीना किसी समस्या के और यह रियल टाइम में करना इसलिए जरूर थी ताकि आपको एक आइडिया लगा रहे कि किस तरीके से इंग भर जाती है यह देखें यह आपका नोस्पिल वो टेक्नोलोजी है और अभी यह एक आपके नया बॉटल है सियान रंग की सो सी वाई एन कहते हैं मैं अभी आपको इसको ओपन करके दिखा रहा हूं और यहां पर पू अगर जो लगा रहा हूं या अगर मैं इसको नीचे अगर में कर भी रहा हूं तो भी इंक बाहर नहीं आ रही है यह सबसे खास बात है और यह पहले मैंने देखा था आपके HP के बिंट्रेंश में एक चीका ख़्याल रखें कि सही को सही जलॉटमें डालेगा नहीं तो आप आप पानी को गटकते हैं वैसे गटकने के आवाज आएगे यहां देखिए कितनी स्पीड से इंक आपकी भरी जा रही है जबकि पहले वाले में क्या होता था कि मुझे इसको हलका सा दबाना पड़ता था अच्छा एक चीज और कंपनी की तरफ से कहा गया है कि अगर आप इस आज मुश्किल से 20 से 30 सेकंड लगे होंगे और यह आपका टोटली भर गया है और आज माफ कीजिए कि मैं उसकी वीडियो नहीं बना वाया विकॉस आज मैं थोड़ा सा बीजी था लेकिन मैं बहुत जल्ब मैं आपको एक लाइव डेमो करके दिखाऊंगा कि कितनी